हालो गाइज यार वेलकम बेक तो इस यूटूब चैनल में नाम आशी श्रमा स्वागते बाइब फिर सभीका आपके अपने इस यूटूब चैनल के एक और न्यू एंट फैस्ट वीडियो में जहां यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसके बारे में हैं इसको इतना ब्रीफ नहीं लिया था बट अब मैं आपको इसको और भी ज्यादा ब्रीफ करके बताऊंगा कि लोब कि मैं सबसे पहले बात करने शाट कुरूंगा कि लोब जो है उसे कितने पार्ट है तो चलते सीधी वीडियो की तरफ बिना किसी देरी कि देन आ फर्स्ट सबसे पहले बात करूंगा इसके पार्ट की तो पार्ट के अंदर सबसे पहले इसमें क्या आएगा फर्स्ट फॉल इसके अंदर आएगा अपेक्स एंड बेस क्या एगा तो दीके अपेक्स के अंदर यहां पर क्या होता पैक्स अपेक्स कहा पthsेंट होता है अपेक्स होता है डा कि कहां परजेंट होता है डारेक्पति अ upward and slightly laterally यहां पर इसका जो मैं बात करूँ किस चीज की यहां पर इसकी बात करूँगा मैं attachment किसे होता है तो this is the limited seriously superiorly attached by the sternothyroid muscle to the oblique line of thyroid cartilage okay limited superiorly by attachment oh attachment of kiss car attachment kiss car why not a why sorry attachment of is turn no thyroid muscles किसे किसे attachment रहता है attached to oblique line of thyroid cartilage okay यह हो गया इसका एक portion की limited superior by attachment of sternothyroid muscle to the oblique line of thyroid cartilage तो इस वाली पूरी लाइन को ध्यान रखीगा यह पूरी इंपोर्टेंट है इसलिए मैं आप पूरी लाइन लिख वाई है और यह एक जिसका प्रेक्स पोर्शन है यह यहां पर कैसे ब्याइव करता है this is behave like a sandwich okay and sandwich किस-किस का sandwich between the inferior contractor or constrictor and sternothyroid muscles का क्योंकि upward यह का कर सकता essence जो upward के अंदर मतब उपई के साइड में है यह वहां पे और ज्यादा बढ़ नहीं सकता देखिए मैं बताओ किस तरह होता है मालीजी यह एक apex का जो है लोपस का एक apex है यह apex मालीजी लोपस का ऐसे है ठीक है तो यहां पर इसके अंदर sandwich का मतलब यह है कि यहां पर मालीजी आ गई inferior constrictor और आ घो इसको क्या कर देगा इसकी ओड्ा ज्यूदय करें कि आप यहांस अगे नहीं भड़े नहीं सकते यह के लिए इसको बोला जाता है सेंडूइक की तरह कि प्लिए लिए को कि यह बहुत बार पूत जाता है एक्जाम्स मेन मेंन ऐंधंूचर एंड इस्टर्नो थाइरोइड ओके यह हो गया इसका आपेक्स का पॉरिशन नाओ वे विल तोक अबाउट इस बेस ओके तो बेस के अंदर देखिए बेस यहां पर क्या होता है इस परजेंट ओन दे लेवल विद दे फॉर्ट एंद फिफ्थ ट्रेक्या रिंग ओन लेवल विद फॉर्थ और फिफ्थ ट्रेक्या रिंग और विकन से रिंग ओके यह हो गया इसका एक पॉरिशन नाओ विए डिस्कर्स अबाउड इस सर्फेस लिए यहां पर बहुत सारे अपने अटेच्मेट्स देती हैं यहां पर साथ की साथ आपको किस चीज के बारे बता रहा हूं आप लोगों को यहां पर जो बता रहा हूं just like that कि समाज लीजिए कि मैं आपको यहां पर इसकी रिलेक्शन्स भी साहत के साहत. कांफ साहते जो चल रहा हूं यहन इतरे ट्रेम यहां पर कितने सर्फेस रहेंगे यहां पर आपको टेखने को बिलेंगे थैन सर्फेस जान कह के ःतिन सर्फेस तीन सर्फेस the first one is lateral e-t-e-r-a-l तो lateral के अंदर यहाँ पर actual में आपको यहाँ पर तू देखने को मिलें के कौन से the first one is convex ओके मतलब जो कौन से shape कर रहता है यह present होता है convex shape में और this is covered c-o-v-e-r-e-d covered by यहाँ पर यह चार muscles की तरू क्या होता है covered रहता है कौन कोसी मुसल्स रहें गई वाली चार first one is sternothyroid the another one is sternohyod sternohyod यह सारी-सारी मुसल्स है the third one is superior belly of omohyod superior belly of omohyod and the last one is anterior border of sternocleidomastoid muscle okay तो यह हो गए इसके relations तो यहाँ पर हमने क्या है कि हमारे पहले कुछ जैसे की triangles हमने यह पर complete कर लिए तो कोई मुझे बता सकता है कि कौन से triangle में आएगा कोई मुझे confirm कर सकता है देखे यहाँ पर हमने एक ट्राइंगल पढाता कौन सा muscular triangle का first part हमने यह पर पढाता तो जिसके अंदर हमने यह पर बताया था कि muscular triangles यहाँ पर किस्ते कैसे बनता है कौन सा muscular triangle होता है this one will be the muscular triangle okay और इसकी contents में आपको बताँगा एक बार तो देखे आपको बताता हम इसके contents तो देखे first of all infrahyoid muscles not infrahyoid muscles इसके contents की बात करना हूँ first of all sternohyod sternohyod okay the second one is sternothyroid sternothyroid then and the last one is homohyod and if homohyod को कौन सा पार्ट है inferior portion or not superior belly of homohyod superior belly of homohyod and the inferior portion of sternocleidomastral muscles sternocleidomastral muscles तो किसके reason में present है this is the present in the reason of muscular triangle ठीक है यहाँ पे muscular triangle रहेगा और मैंने आपको यहाँ पे याद हो तो बताया था किसके structures के अंदर यहाँ पे कौन present रहेगा thyroid gland यहाँ पे मैंने आपको confirm किया था एक पर आपको समझ में आए कि मैंने यहाँ पे आपको क्यों बलाता कि इसके structure में thyroid gland से this one ओके तो यह पूरा contents किसका है muscular triangle का this is not a artist this is the triangle one okay यह हो गया इसका एक portion now see अब हम इसके दूसरे portion की तरब देखते हैं पर दूसरे surface की तरब देखते हैं तो दूसरा surface क्या है another surface is medial surface medial surface medial surface के अंदर यहां पर इसके तीन पार्ट से तीन पार्ट से यहां पर जो तीन पार्ट से the first one is मैं आप एक बात बोलूँगा यहां पर आप लोगों को confused नहीं होना है कि यहां पर जातो two tubes रहेगी तो two tubes को हम यहां पर क्या-क्या नाम दे सकते हैं the first one is trachea और larynx and oisophagus और we can say pharynx यहां पर larynx और pharynx में मैं confused हो सकता हूँ यहां पर हो सकता है कि मैं आप नाम गलत बोल दिया हो क्योंकि मैं इन में थोड़ा सा confused रहता हूँ, confusion है मैं जी skin के अंदर यह कोई दोराई नहीं है the first one is trachea और another one is oisophagus okay तो यह हो गए इसके two tubes और we can say मैं आप इसको pencil से लिख रहा हूँ आपको confirm करके इसको क्या करूंगा correction कर सकता हूँ फिर बाद में the larynx one and the pharynx one okay अब यहां पर two muscles भी रहेगी medial surface में यहां पर किस किस का क्या portions देखने को मिल रहा है हम मैं साथ में आपको यहां पर क्या लिख रहा हूँ इसकी relations में लिख रहा हूँ तो यहां पर two muscles का relations आपको देखने को मिलेगा two muscles two muscles कौन कौन सी है the two muscles is the first one is the first one is inferior constrictor and the another one is cricothyroid muscle cricothyroid muscle cricothyroid muscle ठीक है यहां पर two muscles आपको देखने को मिलेगी now अब यहां पर two nerves भी आपको देखने को मिलेगी किती nerves two muscles, two tubes and two nerves अब two nerves यहां पर कौन कौन सी रह गई देखिए यहां पर two nerves की मैं आपको बात करूँगा तो सबसे easy nerves है कौन कौन सी external laryngeal nerve external laryngeal nerve and the another one is recurrent recurrent laryngeal nerve अब यहां पर और भी हमको कुछ देखने को मिलेगा two cartilage two cartilage के हमको यहां पर relations देखने को मिलेगी कौन कौन सी है two cartilages यहां पर कौन को सी देखने को मिलेगे कि actual के अंदर जो सकते हैं यह हो गया इसका कौन सा portion और we can say posterior lateral surface तो posterior lateral surface वह anterior lateral है और यह posterior posterior lateral surface है अब यहां पर आप लोगों को एक चीज का सबसे ज्यादा important जहां रखना है कि medial surface और posterior surface की बीच में यहां पर क्या present होता है this is separated by posterior border okay and medial surface के अंदर है medial surface में यहां पर present रहेगी कौन सी gland parathyroid gland तो इसको यहां पर एक यू निशान करके लिग लिए जीगा presence presence of parathyroid gland presence of parathyroid gland यहां पर आपको यह नोट कर ले ना क्योंकि यहां पर इसी के अंदर presence रहेगी parathyroid gland यहां पर इसके बार में इसके बार में डिसकर्स करेंगे क्योंकि इसकी भी एक completely anatomy आएगी यहां पर क्या है किस-किस के यहां पर relations देखने को मिलेंगे inferior jugular vein वरलेप कोमन करुचरी अर्टरी इससे नाथब नहां पर देखना रहें इस सर्विकल संथेटिक चैन सर्विकल संथेटिक संथेटिक चैन संथेटिक वर वेगस नर्व एना सर्वाइकलिस जिसके बारे में हम अबस से इसके आगली वीडियो में जानेंगे जरसे यह पोश्चन खतम हो जाएगा तब हम एना सर्वाइकलिस के बारे में बात करेंगे और और खश्चन खू Worksण के बारे लान सर्वाइकन फ्से री तल्यक第2 रीय त खूर सेख अर्वाईक जर्वाइक्न घलना स्थिंड और ख़र देख तू के नहीं हो गये इसके posterior lateral posterior lateral surface के payout relations नव बात करेंगे इसके पुछ बडर के बारे में तो बड रह्कецे यहाँ पर एक बात रखेगा यह जो बडर्स हैं बॉर्ड़र्स यहाँ पर two types के बॉर्ड़र्शस यह सर नो टुटाप्स के कोंकों से दोर्ट के यहां पी रतें एंटीरह एंड ऊंड दालस्ट फॉस्टीडियर तो फास्त app авesta दॉस्ट lud जैसे हमने हमरे यहां पे लाइन्की किश की पल geehrजी दिखें की सिस् times तरीका कि दा फर्स्ट बन इस को एंटीर बोर्डर के अंदर आपको यहां पर ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा एंटीर बोर्डर के अंदर अगर हम बात करेंगे तो एंटीर जो पॉर्शन है इसका जस्ट थीन पॉर्शन तो एंटीर ब्रांच ऊस्फ ब्रांच थायरोड आर्ट्री यहां पर अगर हम बात करेंगे इसके दूसरा ब्रांच ब्रांचऊंट की तो रहता है कुसा पोस्टेरियर बोर्डर यहां पर इसके अंदर बहुत सारे भी आपको यहां पर क्या देखने को मिलेंगे नब फिर्स वन इस था कौंसा थोरेशिग डक्ट थोरेशिग डक्ट कहां पर पर पर्जेंट होता है और left side ठीक है? left side में यहाँ पे थोरे से duct present रहेगी किस type का रहेगा? यह portion thick and rounded कौन से type का portion रहेगा? thick and rounded यहाँ पे और कौन कौन सी artery जाएगी? inferior thyroid artery और पेरा thyroid gland पेरा thyroid gland भी यहाँ पे पर्जेंट रहेगी यह portion है, same portion यह और यह medial portion, medial surface और posterior border की बीच में यह पर posterior surface, posterior border की बीच में वहाँ पे क्या पर्जेंट रहेगी? पराथारोड gland पराथारोड gland यहाँ पर दिखेंगे 4 dots में पराथारोड gland पर्जेंट रहेती है चार पराथारोड gland two pairs के रूप में तो discuss करेंगे हम उसके बारे में brief में discuss करेंगे तो यहाँ पर भी लिखना है पराथारोड ग्लेंट और देखें यहाँ पर एक सबसे important बात है कि यहाँ पर एक separated होती है separate the medial and posterior branch तो आप लेखे लिजे यह क्या करेंगी this is mainly separate the medial and posterior branch between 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 यहाँ पर क्या क्या एगा superior and inferior थारोड artery between तो superior and inferior thyroid artery okay and parathyroid glands तो यहाँ पर जो separation होगा separation किस-किस का medial and posterior branch का separation होगा यहाँ पर separation होगा superior and inferior thyroid artery and parathyroid glands का तो अगर यहाँ पर आगर बात कुरूंगा इस वाले portion की यहाँ पर जो लिया है किसका नाम इसका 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 अनाश्टो आश्टो मोसिस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लाग क्या क्या इसक रहर आपको क्या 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 कि टूबर्कल ओफ जुकर कांड़ा कि हमें कि जुक कर है केंड़ कि होके तो यह हो गए इसके कंप्लेट पॉष्जन जो हम्रे बात कि यहां पे लोप की कि लोप किस तरीके से यह पेश होंगे तो देखिए यहां पर मैंने आपको बता ही कि यहां पर आपको देखने को मिलेगा टू बोर्डर्स ठीक है तो आप यहां पर लेटर आ जो आपक्स की मैंने बात करी कहां पर स्लाइटली अपर प्रजेंट रहेगा लिमिटेट बाइटेज्मेंट ऑफ स्टर्णो थारोड मुसल्स और ऑब्लीक लाइन ऑफ थारोड मुसल् बाता है जैसी कि आगे इसका जो है मतलब ग्रोथ है इसकी बढ़ना पाए मतलब आगे यह और ज्यादा फैल ना पाए बेस यहां पर होता है ओन दे लेवल विच इस दे प्रजेंट और इस फोर्थ और फिप्ट ट्रेकल रिंग्स लेटरल के यहां पर कॉन्वेक्स होता है कवर बाई मस्कुलर आर्टि का मस्कुलर ट्रानल का क्या या-कांटेंट देख लीजिए सारा मस्कुलर्त रएंगल अकंटेंट भूस अगर बिजला मेर्वेस की मातकर रहां मेर्ब ड्यजंग में आपस रसारे चुछक्षक्ष को अधिर्स में आप सुड़त यह पस टु the two borders which is known as a dn posterior anterior have the relations of the superior thyroid artery but posterior have so many types of relations to another parts of thyroid glands just a key thoracic duct or a 30 degree inferior thyroid artery and parathyroid glands and also have a tubercle which is known as duker candle okay guys to you guys ka poora portions I hope I'm gonna so please guys if you have a video like or share subscribe to the channel where there are some problems that are going to be updated because there are privacy policies changes so my apps will continue to reject three times but there are some problems that are going to be uploaded so I hope you can understand सकते हो मिलेंगे फिर से अगले वीडियों में कुछ न्यूवान बेस्ट इंफोर्मिसर के साथ हैं तब तक लिए जैहिंद होगा ने मातरा हूं